हेलो दोस्तो आज की हमारी सेटेलाइट है फोर डिग्री वेस्ट एमोस जिसको की मैंने ट्रेक किया मेरी चार फिट की टाटा स्काई की के यू बेंड एंटिना पे लोकेशन है डही जीलाधार मध्यप्रदेश आपको डिश एंटिना दिखरी होगी कितनी टाउन है इस वेस्ट की सेटलाइट को ट्रेक करने के लिए मैंने इस एंटिना पे ओल्रेडी मोडिफिकेशन करवाई थी बट उम्मीद से और भी ज़्यादा डिश एंटिना जुकी तो मुझे पीछे से फरसी उठा के इड रखना पड़ी तो अगर आप लोग भी इस सेटलाइट को अभी तक किसी भाई ने ट्रेक नहीं किया है और ट्रेक करना चाहते हो तो मैं एक बात क्लियर बता दू कि आपकी उम्मीद से भी ज़्यादा डिश एंटिना नीचे डाउन जाएगी यह देख सकते हैं इसका इस्टेंड मोडिफाई किया मैंने इसके बहुजूद भी जो है और इसको डाउन करना पड़ी तो नीचे से यह लगा के और इस सेटलाइट के बारे मैं आपको एक बात बता दू कि सिगनल इसके जो है कभी तो 90 हो जाएंगे या तो फिर 70, 70, 30, 20 पर सिगनल आ जाएंगे यानि कि स्टेबल नहीं रहेंगे अगर आप इस सेटलाइट पर डिस सेटिंग करोगे तो कभी 90 पर सिगनल पोट जाएंगे लेकिन बाद में आप देखोगे तो सिगनल 10, 20, 30 पर आ जाएंगे यानि कि कम जादा होते रहते हैं इसकी स्ट्रोंग टीपी ये ले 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 ना 11,031 वर्टिकल 27,500 और अगर ये टीपी रहेगी तो अगर मेरी लोकेशन के आसपास अगर आपको तो आपका साड़े तीन फिट पे भी आराम से एमोस 4 वेस्ट ट्रेक हो जाएगा और ब्लाइन्ड स्केनिंग में हर वक्त अलग-अलग चैनल लिस्ट आती है यानि कि कभी तो 1500 चैनल आ जाएंगे कभी 100 चैनल आ जाएंगे कभी 90 खैनल कभी 50 कभी 27 तो ऐसा इसका रहेगा फिलाल में जब मैंने स्केनिंग किया तो 98 चैनल आये है अभी अगर सामको में स्के स्केनिंग में नहीं आते हर बार कम ज्यादा आते क्योंकि सिगनल भी इसके एकदम हवा के जोके की तरह कम ज्यादा होते रहते हैं इस सेटलाइट को सेट करने के लिए आप सबसे पहले सेवन इस्ट करो उसके बाद एंटिना के पीछे खड़े होके सीधा हथ की तरफ घुमाके थोड़ा और डाउन ले जाना पड़ेगी थोड़ा नहीं बहुत ज्यादा डाउन तो यह देख सकते हूं यस का पेकेज और और भी सब कुछ पेकेज इसमें मिल जाता यह ले बहुत्त से मेरे अर्व है तो बहुत-स पुराने दोस्त लोगों ने सेस्क्राइबर भायों मुझे मैसेज और कहा था कि फॉज डिग्री वेस्ट को कैसे ट्रेट करें तो ये वीडियो उनी भाई लोगों के लिए बनाया है ठीक है दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में